नमस्कार दोस्तों, मैं प्रवीण फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूं हमारे और आपके YouTube channel Examcart Live में। जैसा कि मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में आपको बताया था कि हमारे एग्जाम कार्ड की टैगलाइन है पेपर पक्का फंसेगा, इसको हमने आज एक बार फिर से प्रूफ करके दिखाया है। वो कैसे? क्योंकि अभी delhi police constable 2023 का जो भी एग्जाम हुआ था, एग्जाम डेट 14 नवंबर से 3 दिसंबर 2023 के बीच, इसमें सेट वन, इसमें सेट वन जीएस विदाउट कंप्यूटर के सेक्शन में पूछे गए 48 क्वेश्चंस में से पूरे के पूरे 30 क्वेश्चन हमारी delhi police constable की स्टडी गाइड बुक से ही आए। जी हाँ मेरे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 2 3 से लेकर पूरे क्वेश्चन नंबर 47 48 तक ही हमारी स्टडी गाइड बुक से आए। तो जिन भाइयों ने, जिन बहनों ने हमारी स्टडी गाइड बुक से एग्जाम की तैयारी करी थी, उनके लिए एग्जाम बहुत ईजी रहा होगा। तो चलते हैं आगे और नजर डालते हैं हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 2 जो एग्जाम में पूछा गया था कि भारत से पहले किस देश के नीति निर्माण उद्देश्यों के लिए पंचवर्षीय योजनाएं शुरू की थी। ठीक है, ध्यान देने वाली बात यह कि चार ऑप्शन यहाँ पे दिए थे। ऑप्शन नंबर 3 सोवियत संघ इसका करेक्ट आंसर है। और आप देखेंगे तुरंत ही बुक के पेज नंबर 172 पे हमने यहाँ पे पॉइंट नंबर 4 आर्थिक नियोजन के बारे में बताया हुआ है। सीधा आपको यहाँ पे आंसर मिलेगा कि पंचवर्षीय योजनाओं की अवधारणा पूर्व सोवियत संघ यूएसएसआर से ली गई थी। देखिए कितना सटीक आंसर बैठा है इसका, इस क्वेश्चन का, और हमारी बुक के पेज नंबर 172 पे मेरे दोस्तों। ठीक है, ऐसे ही हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 3 आया था कि मोहनजोदाड़ो के विशाल स्नानागार की खुदाई निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में की गई थी। ठीक है, ये एक क्षेत्र का नाम पूछ रहे हैं, उसमें आपको चार ऑप्शन मिले होंगे। ऑप्शन नंबर 3 इस दुर्ग इसका करेक्ट आंसर है। आप देखेंगे बुक के पेज नंबर 3 में आपको देखने को मिलेगा कि मोहनजोदाड़ो साइट से संबंधित जो भी जांच परिणाम, जो भी उससे संबंधित जो भी चीजें हैं, हमने यहाँ पर बुक के पेज नंबर 3 में आपको बताया हुआ है। जैसे कि उत्खनन में जांच करने वाले प्रमुख नाम राखल दास बनर्जी 1922 में, मैके 1927, मार्टिमर व्हीलर 1930। हो सकता है कि अगले वर्ष आपसे मोहनजोदाड़ो से संबंधित ये प्रश्न आ जाए कि वहां पर उत्खनन जांच करने वाले प्रमुख लोगों के नाम बताइए, और आप क्योंकि इसकी प्रैक्टिस आप पहले से ही स्टडी बुक से कर चुके हैं तो आप इसका आंसर आराम से दे पाएंगे मेरे दोस्तों। ठीक है, और आगे बढ़ते हैं, आपको ये बताएंगे इसके परिणाम क्या थे। परिणाम के रूप में आप देखेंगे यहाँ पे एक पशुपति महादेव फोटो, शिव की मोहर, एक नृत्य करने वाली लड़की, कांस्य प्रतिमा, दाढ़ी वाले व्यक्ति की सेलखड़ी की मूर्ति, देवी माँ की मिट्टी की मूर्तियां, सूती वस्त्र के टुकड़े, ईंट के भट्टे, दो मेसोपोटामिया की मोहरें, तेरह सौ अट्ठानवे टोटल मोहरें मिली। ठीक है मेरे दोस्तों, इसी तरीके से हम आगे बढ़ते हैं और आपको दिखाते हैं अगला क्वेश्चन।
Question नंबर फोर जो पूछा गया था कि इब्न बतूता की यात्रा पुस्तक जिसे रिहला कहा जाता है मूल रूप से किस भाषा में लिखी गई। यहाँ पर अल बरूनी एक ऑथर का नाम है, उन्होंने किताब लिखी थी किताब उल हिंद, वो किस भाषा में लिखी गई थी। चार ऑप्शन दिए थे, ऑप्शन नंबर बी अरबी is the correct answer. आप देखेंगे बुक के पेज नंबर 17 में कि अल बरूनी के बारे में हमने यहाँ पे जानकारी दी हुई है कि अल बरूनी तारीख अल हिंद इन्होंने लिखी थी, जो अरबी में लिखा गया भारतीय दर्शन और धर्म है। कितना हूबहू मिलता जुलता एकदम सा क्वेश्चन आया, इसका आंसर आपको इजीली बुक स्टडी बुक के पेज नंबर 17 में देखने को मिल गया। ठीक है, तीन भाई ने हमारी इस बुक से इस तैयारी की थी, इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ा था, इसका आंसर आराम से वो दे पाए होंगे। ठीक है मेरे भाइयों, अब बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव पूछा गया, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद कुछ मामलों में कार्य, शिक्षा और सार्वजनिक सहायता के अधिकार से संबंधित है। <coughs> जैसे आप देखेंगे उन्होंने चार ऑप्शन दिए थे। ऑप्शन नंबर थ्री अनुच्छेद 41, आर्टिकल 41 इसका करेक्ट आंसर है। आप देखेंगे बुक के पेज नंबर 138 पे हमने आर्टिकल जो 41 है जो इसका आंसर है, हमने उसके बारे में यहाँ पे जानकारी दी हुई है अनुच्छेद 41 के बारे में कि राज्य आर्थिक और शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े वर्गों का विशेष ध्यान रखेगा। ठीक है भाई, तो इसकी इसी तरह से हम आगे बढ़ेंगे और अगला क्वेश्चन आपको दिखाएँगे मेरे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सिक्स आप देखेंगे कि भारतीय संसद ने 2002 के छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम को मंजूरी दी थी, जो किस वर्ष के आयु के बच्चों के लिए प्रारंभिक शिक्षा का मौलिक अधिकार सुनिश्चित करता है। ठीक है, ध्यान से देखना इस प्रश्न को मेरे मेरे दोस्तों। ऑप्शन नंबर फोर छह से चौदह वर्ष इसका करेक्ट आंसर है और ठीक इसका आंसर बुक के पेज नंबर 138 पे आपको देखने को मिलेगा कि 6 से 14 वर्ष की आयु के बीच अपने बच्चों को शिक्षा अवसर प्रदान करना, इसे छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 द्वारा जोड़ा गया। सीधा एकदम क्वेश्चन आया, सीधा आंसर आपको बुक के पेज नंबर 138 से एकदम हूबहू मिलता जुलता आपको मिल गया। ठीक है मेरे भाइयों, अब बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टेन पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश की निर्वाह फसल का उदाहरण है। निर्वाह फसल के बारे में ये पूछ रहे हैं, चार ऑप्शन उन्होंने पे दिए थे। ऑप्शन नंबर फोर गेहूँ इसका करेक्ट आंसर है। आप देखेंगे बुक के पेज नंबर 181 में ये ग्रीन रिवोल्यूशन जो हुआ था, हरित क्रांति जो हुई थी, उसके बारे में ये पूछ रहे हैं और बता रहे हैं कि आप देखेंगे कि हरित क्रांति जब हुई थी तो हो सकता है कि अगले वर्ष आपसे ये पूछें कि जब ग्रीन रिवोल्यूशन हुआ तो उसमें कितने प्रतिशत उत्पादक की वृद्धि हुई, तो आप यहाँ पे आंसर पढ़ेंगे कि फसल उत्पादन में 500 परसेंट की वृद्धि हुई। ठीक है, और इसका सबसे सकारात्मक प्रभाव किस पे पड़ा, इसका सबसे ज्यादा प्रभाव गेहूँ पर पड़ा। गेहूँ इज राइट आंसर, जैसे कि आपको मैंने पहले बताया है। इसी तरीके से हम आगे बढ़ेंगे, आपको अगला क्वेश्चन दिखाएँगे मेरे भाइयों।
ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन जैसे कि आप देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन से शब्द बयालीसवें संविधान अधिनियम द्वारा प्रस्तावना में जोड़े गए थे? ठीक है, चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं, आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर टू समाजवादी धर्मनिरपेक्ष। ठीक है, ऐसे ही आप देखेंगे बुक के पेज नंबर 130 पे आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, 1976 के बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा इसमें एक बार संशोधन किया गया था, एक बार संशोधन किया गया था। इसमें कुल तीन नए शब्द जोड़े गए थे, तीन नए शब्द समाजवादी, धर्म निरपेक्ष और अखंडता जोड़े गए। हो सकता है कि अगले वर्ष आपसे पूछे कि जो नए शब्द जोड़े गए उनमें से तीसरे शब्द का ये नाम क्या है, हो सकता है टोटल कितने शब्द जोड़े गए, कुछ भी तरीके से घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो आप उसकी जानकारी पहले ही हमारे बुक के पेज नंबर 130 में आप ले चुके हैं, तो उस क्वेश्चन का आंसर आप आराम से दे पाएंगे मेरे दोस्तों। ठीक है, बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 15 आप देखेंगे कि वर्तमान कीमतों पर राष्ट्रीय आय की गणना किसके आधार पर की जाती है। राष्ट्रीय आय, नेशनल इनकम की जो गणना होती है वो किसके आधार पर की जाती है, वो हम देखेंगे। ऑप्शन नंबर वन प्रचलित कीमतों के द्वारा इसकी गणना की जाती है। और अब देखेंगे बुक के पेज नंबर 178 पे हमने यहाँ पर राष्ट्रीय आय, नेशनल इनकम के बारे में पूरी जानकारी यहाँ पर दी हुई है। और साथ में ही आपसे पूछा गया, बताया गया है आपको कि अगर अगले वर्ष आपसे क्वेश्चन आता है घूम के कि हम राष्ट्रीय आय को किस तरीके और किस नाम से जानते हैं और इसके क्या नाम हो सकते हैं, तो आपको यहाँ पर एक बताया गया है कि आमतौर पर राष्ट्रीय आय को सफल राष्ट्रीय उत्पाद जीएनपी या राष्ट्रीय लाभांश कहा जाता है। जीएनपी यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है, इसका full form gross national product, ठीक है, ये इसका फुल फॉर्म होती है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट जीएनपी का, इसको राष्ट्रीय लाभांश कहा जाता है। ठीक है मेरे दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 16 जैसे पूछा गया कि राज्य विधानमंडल के प्रत्येक सदन को समय-समय पर बैठक के लिए कौन बुलाता है। जो सदन में बैठक होती है उनको समय-समय पर बैठक के लिए कौन बुलाता है, उनका नाम पूछ रहे हैं। तो यहाँ आपको देखेंगे चार ऑप्शन दिए थे, ऑप्शन थ्री राज्यपाल इसका करेक्ट आंसर है। आप देखेंगे बुक के पेज नंबर 144 में हमने यहाँ पर राज्यपाल की शक्तियों के बारे में बताया गया है। ठीक है, ना ही हमने ये बताया है कि उस बैठक को कौन बुलाता है, हमने यही बताया है कि उस बैठ उसके संबंधित राज्यपाल की शक्तियों के बारे में पूरा विवरण में दिया हुआ है। आप देखेंगे विधायी शक्तियों में पॉइंट नंबर वन देखेंगे, वे विधानसभा को बुलाते हैं, सत्र वस-, सत्र वसान करता है और भंग करता है। ठीक है मेरे दोस्तों, सीधा क्वेश्चन किया, सीधा आंसर आपको मिला। इससे संबंधित और भी जानकारी आपको यहाँ पे मिल रही है। अगले वर्ष कुछ भी क्वेश्चन घुमा के पूछा जा सकता है, अच्छे से प्रैक्टिस आप करेंगे क्वेश्चन की तो आप इजीली उसका आंसर दे पाएंगे मेरे दोस्तों। ठीक है, बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ।
Question नंबर 18, जैसे कि आप चेक कर रहे होंगे कि सफल शिकार क्रियाकलाप का जश्न मनाने के लिए सिद्धि धमाल निम्नलिखित में से किस राज्य में एक नृत्य के रूप में किया जाता है? ठीक है, एक यहाँ पे चार ऑप्शन यहाँ पे दिए थे। ऑप्शन नंबर 3 गुजरात इसका करेक्ट आंसर है। आप देखेंगे बुक के पेज नंबर 55 में आपको देखने को मिलेगा कि जो ऑप्शन था क्वेश्चन एग्जाम में जो क्वेश्चन था उसका करेक्ट आंसर गुजरात। गुजरात यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिखेगा। राज्य ही नहीं उसके अलावा इसके जो लोक नृत्य हैं आपको वो भी देखने को मिलेंगे, जैसे कि गरबा, डांडिया रास, भवाई, टिप्पणी, जुनून। अगले वर्ष आपसे पूछा जाए कि गुजरात से संबंधित और कौन-कौन से लोक नृत्य हैं तो उसकी जानकारी आप यहाँ से पढ़ के आराम से दे सकते हैं। ठीक है मेरे दोस्तों, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। जैसे कि क्वेश्चन नंबर 20 आया था कि महान कवि और मानवतावादी लेखक रविन्द्रनाथ ठाकुर ने किस घटना के विरोध में अपनी नाइटहुड की उपाधि लौटा दी थी? ठीक है, ऐसे चार ऑप्शन यहाँ पे दिए थे। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919 में जो हुआ था, ऑप्शन नंबर 4 इसका करेक्ट आंसर है। आप देखेंगे बुक के पेज नंबर 41 में देखने को मिलेगा कि हमने जो राइट आंसर है जलियांवाला बाग हत्याकांड, इसके बारे में हमने पूरी डिटेल में यहाँ पर जानकारी दी हुई थी। कब हुआ था वो भी बताया है, 13 अप्रैल 1919। हो सकता है अगले वर्ष पूछा जाए कि ये हत्याकांड किस तारीख को और किस सन में हुआ, वो भी हमने दिया हुआ है। हो सकता है ये पूछा जाए कि इसको किसके द्वारा कराया गया और कितने लोगों की इसमें जान गई, कितने लोगों की इसमें दुर्घटना के शिकार हुए। ठीक है, तो अब देखेंगे कि जनरल ओ डायर ने शांतिपूर्ण सम्मेलन की शुरुआत से पहले ही सभा पर अंधाधुंध गोलीबारी करने के आदेश दे दिए थे, जिसमें उस सभा में मौजूद सभी बच्चे और महिलाओं के भागने के अलावा कोई रास्ता मिला नहीं, जिसमें टोटल नतीजन सैकड़ों पुरुषों, महिलाओं और बच्चों के साथ साथ 1200 से अधिक लोग घायल हो गए थे। ठीक है, अगले वर्ष आपसे पूछ सकते हैं इससे संबंधित कोई सवाल, तो आप स्टडी बुक से पेज नंबर 41 में इस तरीके से पूरी डिटेल में जानकारी आप पढ़ेंगे। अगले वर्ष अगर से पूछा जाता है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मेरे दोस्तों आराम से दे पाएँगे। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 21, प्यादा निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? ये ध्यान देने वाली बात है, चार ऑप्शन दिए थे। तो प्यादा जो है ये बहुत कॉमन सा क्वेश्चन है मेरे बच्चों, मेरे दोस्तों। आप देखेंगे ऑप्शन नंबर 3 शतरंज, ये इसका करेक्ट आंसर है। और साथ ही साथ आप देखते चलिए बुक के पेज नंबर 326 में आपको देखने को मिलेगा जो राइट आंसर था शतरंज, उससे संबंधित हमने यहाँ पर पूरी जानकारी दी हुई है कि हो सकता है कि आपसे अगले वर्ष ये पूछा जाए, हो पूछा जाए कि शतरंज को का नाम जो है वो प्राचीन नाम उसका क्या था, प्राचीन नाम शतरंज का क्या था, हो सकता है पूछ रहा है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे प्राचीन भारत में शतरंज को चतुरंग नाम से खेला जाता था। ठीक है, हो सकता है कि आपसे अगले सवाल से पूछने की शतरंज मतलब चेस की नाम की उत्पत्ति कैसे हुई, तो वो भी आपको बता दें कि फारसी के शाह राजा या शासक से चेस शब्द की उत्पत्ति हुई थी। ठीक है, इसमें टोटल आपको देखने वाली बात यह है कि प्रत्येक खिलाड़ी के 16 मोहरे यानी 8 पैदल, 2 हाथी, 2 ऊंट, 2 घोड़े, एक वजीर, एक राजा होता है। ठीक है, अब यहाँ पर 8 पैदल और प्यादे, ठीक है, जो दोनों का मतलब एक ही होता है, 8 प्यादे या 8 पैदल कुछ भी कह लीजिए, मतलब एक ही होता है। जो चेस में, शतरंज के खेल में 8 सैनिक होते हैं। ठीक है मेरे दोस्तों, इसी तरीके से हम आगे बढ़ते हैं अपने Question को देखने के, देखते हैं आगे। Question नंबर 23 आप चेक करेंगे कि निम्नलिखित में से किस वर्ष राजनीतिक हिंसा को दबाने के लिए रॉलेट एक्ट पारित किया गया। ठीक है, आपके चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। ऑप्शन नंबर 3 1990 का करेक्ट आंसर है। आप देखेंगे बुक के पेज नंबर 41 में आपको देखने को मिलेगा कि रॉलेट एक्ट 1919, ठीक है, 1918 में लॉर्ड चेम्सफोर्ड के वाइसराइल्टी के तहत सरकार द्वारा रॉलेट एक्ट की अध्यक्षता में एक समिति की स्थापना की गई थी। ठीक है, और ध्यान देने वाली बात यह है कि 1919 के रॉलेट एक्ट ने सरकार को अदालत में सुनवाई के बिना लोगों को हिरासत में लेने और कैद करने का अधिकार प्रदान किया। ठीक है, जो Question पूछा गया कि किस राजनीतिक हिंसा को दबाने के लिए रॉलेट एक्ट पारित कब किया गया, हमने वहां पे ऑप्शन बताया आपको 1919। हमने उसी आंसर संबंधित बुक के पेज नंबर 41 में बताया कि उस आंसर संबंधित कि रॉलेट, रॉलेट एक्ट 1919 जो पारित हुआ उसमें ऐसे कौन-कौन से अधिकार दिए गए थे, वो मैंने आपको बताए हुए हैं कि अदालत में बिना सुनवाई के बिना लोगों को हिरासत में लेने और कैद करने का अधिकार प्रदान किया गया। ठीक है, ओके मेरे दोस्तों, बढ़ते हैं आगे अगले Question की तरफ। Question नंबर 24 आप चेक करेंगे कि भारतीय राष्ट्रपति की न्यायिक शक्तियों और उनकी परिभाषा के संबंध में कौन या युग्म गलत मिलान किया गया। ठीक है, तो चार ऑप्शन यहाँ पे दिए थे, तो आप देखेंगे ऑप्शन नंबर 1 प्रति प्रविलंबन, प्रविलंबन इसका करेक्ट आंसर है। वो हम चेक करें, करेंगे आपको कि इसका अर्थ है सजा की प्रकृति को बदलने बिना उसकी अवधि को कम करना। आप चेक करेंगे बुक के पेज नंबर 141 में कि राष्ट्रपति, भारतीय राष्ट्रपति की शक्तियों में आप देखेंगे पॉइंट नंबर 3 कि राष्ट्रपति राज्य के प्रमुख के रूप में एक अपराधी को क्षमा कर सकता है या सजा को कम कर सकता है, या फिर सीधा आंसर का सीधा एक और इसका पॉइंट है कि संघीय कानूनों के खिलाफ अपराध के लिए सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय दोषी ठहराए गए अपराधी की सजा को निलंबित या कम कर सकता है। ठीक है, ये पूरी तरीके से डिटेल में हमने आपको आंसर बताया। ठीक है, मेरे जिन दोस्तों को आ, मतलब कि इस तरीके से Question की प्रैक्टिस करते हैं तो उनके लिए एग्जाम में आंसर करना बहुत ही ईजी हो जाता है। ठीक है मेरे दोस्तों, अब बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 26 जो पूछा गया था कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद विधेयकों पर राज्यपाल की स्वीकृति से संबंधित है। ठीक है, अनुच्छेद 200 ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। आप देखेंगे बुक के पेज नंबर 144 पे आपको मैं बताऊंगा कि, कि इस एक्ट के तहत राज्यपाल की सहमति, राज्यपाल की सहमति के बिना कोई भी विधेयक दोनों सदनों द्वारा पारित होने के बाद भी कानून नहीं बन सकता है। हो सकता है अगले साल आपसे पूछ लें इसी के संबंधित कोई सवाल कि राज्यपाल की सहमति के बिना अगर दोनों सदन कोई, दोनों सदन को कोई सदनों द्वारा पारित होने के बाद कोई कानून अगर बनता है तो वो पारित कानून क्यों नहीं बन सकता है, तो वहाँ पे आप सीधा आंसर दे पाएंगे राष्ट्रपति की सहमति के बिना कोई भी कानून पारित नहीं हो सकता है। ठीक है मेरे दोस्तों, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 27, जैसे कि आप चेक करेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प आग्नेय चट्टान का उदाहरण है। आग्नेय चट्टान के बारे में पूछ रहे हैं ये, तो ऑप्शन चार दिए थे, ऑप्शन नंबर थ्री रायरोलाइट इसका करेक्ट आंसर है। आप यह चेक करेंगे बुक के पेज नंबर 95 में आपको देखने को मिलेगा कि हमने ना ही सिर्फ यहाँ पे ऑप्शन जो सही ऑप्शन है उसके बारे में बताया है, वो आंसर किससे संबंधित है, अग्रय चट्टान संबंधित है, हमने यहाँ पे पूरी जानकारी उसकी डिटेल में दी हुई है मेरे दोस्तों। अग्रय चट्टानें, हो सकता है कि अगले वर्ष आपसे पूछे कि चट्टानें अग्रय चट्टानें कैसे बनती हैं, तो आपको यहाँ पढ़ने को मिलेगा चूंकि अग्रय चट्टानें पृथ्वी के आंतरिक भाग से निकले मैग्मा या लावा से बनती हैं। इसमें कुछ प्रमुख चट्टानों के नाम भी हमने दिए हुए हैं, जैसे कि ग्रेनाइट, ग्रेबो, पेगमेटाइट, बेसाल्ट, ज्वालामुखी, बैक्टीरिया, कठोर अग्नि चट्टानों कुछ उदाहरण हैं। ठीक है, इसी तरीके से अगले वर्ष आपसे पूछते हैं कि कुछ प्रमुख चट्टानों के नाम बताइए, तो आप इसी इस तरीके से पढ़ के आंसर, क्वेश्चन का आंसर आप दे सकते हैं मेरे दोस्तों। ठीक है, बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 29, ये पूछा गया था कि दिग्र पंचांग के अनुसार महाशिवरात्रि कब मनाई जाती है। चार ऑप्शन दिए थे, ऑप्शन नंबर थ्री माह कृष्ण पक्ष चतुर्दशी के दिन महाशिवरात्रि मनाई जाती है मेरे दोस्तों। आप देखेंगे बुक के पेज नंबर 57 में हमने यहाँ पे कुछ प्रमुख त्योहारों के नाम यहाँ पे दिए हुए हैं, मकर संक्रांति, लोहड़ी और होली। ठीक है, इसमें कि जो ये लोगों को पता होगा कि जो महाशिवरात्रि होती है माघ के महीने में बनती है, फरवरी से मार्च के महीने में बनती है। उसी से संबंधित हमने यहाँ पर क्वेश्चन दिए हैं संक्रांति के, ये भी हमारी 14 जनवरी को मनाई जाती है। ठीक है, उसके बाद लोहड़ी जो होती है ये भी 12 से 13 जनवरी इन्हीं महीनों के आसपास मनाई जाती है, और होली जो होती है वो भी फरवरी और मार्च के टाइम में मनाई जाती है। अगले वर्ष अगर ये क्वेश्चन आता है, इस बार तो महाशिवरात्रि संबंधित आया था, अगले वर्ष क्वेश्चन आता है लोहड़ी के बारे में पूछ लिया आपसे, होली या मकर संक्रांति के बारे में पूछ लिया, तो उसके बारे में डिटेल में क्वेश्चन की जानकारी आप यहाँ से पढ़कर आंसर आराम से दे सकते हैं मेरे दोस्तों। ठीक है, अब बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ।
Question नंबर थर्टी जो पूछा गया कि निम्नलिखित में से किसे भारतीय लोक और जनजातीय नृत्य से संयुक्त भारतीय राष्ट्रीय नृत्य के लिए यूरोपीय नाट्य तकनीकों को अपनाने के द्वारा संलयन कला बनाने के लिए जाना जाता था। ठीक है, चार ऑप्शन दिए थे। Option number three Uday Shankar is the correct answer. आप चेक करेंगे बुक के पेज नंबर फिफ्टी में चेक करेंगे कि हमने जो नृत्यों के विषय में हमने यहाँ पे जानकारी दी हुई है कि अन्य शास्त्रीय नृत्यों की तरह भरतनाट्यम के प्रदर्शनी की सूची में नृत्य शुद्ध नृत्य, एकल अभिव्यंजक नृत्य और समूह नाटकीय नृत्य शामिल हैं। ठीक है, इसी तरीके से हम आगे बढ़ेंगे और अपने अगले क्वेश्चन को देखेंगे मेरे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, जैसे कि आप चेक कर रहे होंगे कि मगध साम्राज्य पर शासन करने वाले प्रथम राजवंश का नाम बताइए। ये ध्यान देने वाली बात है कि चार ऑप्शन यहाँ पे दिए थे, दो नंबर ऑप्शन हर्यंक वंश इसका करेक्ट आंसर है। आप चेक करेंगे बुक के पेज नंबर नाइन में हमने यहाँ पर हर्यंक वंश के बारे में पूरी जानकारी यहाँ पर दी हुई है। हर्यंक वंश किस ईसा पूर्व में इनका राज्य था वही बताया है। बिंबिसार श्रोणिक इस ईसा पूर्व में इन्होंने हर्यंक वंश के संस्थापक थे। अगले वर्ष आपसे पूछा जाए कि हर्यंक वंश के संस्थापक कौन थे, आराम से आप पढ़कर आंसर का क्वेश्चन का जवाब दे पाएंगे। बिंबिसार श्रोणिक, ठीक है, इन्होंने हर्यंक वंश की स्थापना की थी। बिंबिसार के निर्देश में मगध का उत्थान हुआ। मगध का उत्थान भी बिंबिसार के निर्देशानुसार ही हुआ था। ठीक है मेरे दोस्तों, इसी तरीके से हम आगे बढ़ेंगे और अगले क्वेश्चन को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर कि गैर कारपोरेट गैर कृषि लघु सूक्ष्म उद्यमों को 10 लाख तक का ऋण प्रदान करने के लिए प्रधानमंत्री द्वारा 8 अप्रैल 2015 को आरंभ की गई योजना की पहचान कीजिए। ठीक है, चार ऑप्शन दिए थे। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना इसका करेक्ट आंसर है, जो कि 8 अप्रैल 2015 को ये, ये योजना मोदी जी ने, हमारे जो प्रधानमंत्री जी हैं उन्होंने ये लागू की थी, जिसमें कि जो फ़ायदे थे वो भी आपको यहाँ पर आप देखेंगे बुक के पेज नंबर 201 में इस योजना के बारे में प्रधानमंत्री मुद्रा योजना पी एम एम वाई, इसको हम इस नाम से भी जानते हैं, इसके बारे में पूरी जानकारी हमने यहाँ पर दी हुई है। इसमें ये भी दिखाया हुआ है कि इसे 10 लाख रुपए तक का ऋण प्रदान करने के लिए 2015 में लॉन्च किया गया था। ठीक है, इसको तीन कैटेगरी में भी बांटा गया था। ठीक है, जैसे कि शिशु, किशोर और तरुण। शिशु में पचास हज़ार रुपये तक का ऋण, किशोर में पचास हज़ार रुपये से अधिक और पाँच लाख रुपए तक के ऋण, और तरुण में पाँच लाख रुपए से अधिक और दस लाख रुपए तक के ऋण। हो सकता है कि अगले वर्ष आपसे यही क्वेश्चन घुमाकर पूछा जाए और पूछा जाए कि प्रधानमंत्री मुद्रा योजना संबंधित तरुण अवस्था में कितने लाख रुपए का लोन दे सकती है सरकार, ठीक है। तो उसके लिए भी आंसर आपको यहाँ पे लिखा हुआ है। इजीली तरीके से अगर आप इसको पढ़ेंगे तो एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन का आंसर आप आराम से मेरे दोस्तों दे पाएंगे, ठीक है। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 36 पूछा गया था कि किस आयु के वर्ग के बच्चों को प्रतिपालियों को शैक्षिक अवसर प्रदान करना माता-पिता का मौलिक कर्तव्य है, ठीक है। चार ऑप्शन यहाँ पे दिए थे। ऑप्शन नंबर थ्री छः से चौदह वर्ष इसका करेक्ट आंसर है। आप देखेंगे बुक के पेज नंबर 138 पे छः से चौदह वर्ष की आयु के बीच अपने बच्चों को शिक्षा अवसर प्रदान करना ये माता-पिता का मौलिक अधिकार होता है, ठीक है मेरे दोस्तों। सीधा क्वेश्चन किया, सीधा आंसर आपको बुक के पेज नंबर 138 में मिला। इसी तरीके से हम आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन देखेंगे, उसके बारे में बताएंगे मेरे दोस्तों, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 37 जो आया, निम्नलिखित में से प्रधानमंत्री कौन था जब नई आर्थिक नीति के भाग के रूप में वैश्वीकरण नीति प्रस्तुत की गई थी, ठीक है मेरे दोस्तों। चार ऑप्शन यहाँ पे दिए थे, तो इसका correct answer PV Narasimha Rao, option number two इसका करेक्ट आंसर है मेरे दोस्तों। आप देखेंगे बुक के पेज नंबर 177 में आप देखेंगे कि नई आर्थिक नीति, न्यू इनकम इकोनॉमिक पॉलिसी के बारे में हमने यहाँ पे पूरा विवरण दिया हुआ है। सीधा जो ऑप्शन का पीवी नरसिम्हा राव के बारे में आपको बता रहे हैं कि इस सुधार की दूसरी लहर पीवी नरसिम्हा राव की सरकार के काल में सन 1991 नई आर्थिक में आई थी, ठीक है। सीधा क्वेश्चन किया था, सीधा आंसर आपको बुक के पेज नंबर पे मिला, पूरा विवरण में मिला। इसी तरीके से डिटेल में पूरी जानकारी पढ़ेंगे, अगले वर्ष क्वेश्चन को घुमाकर पूछा जा सकता है, उसकी आप आंसर आराम से दे सकते हैं मेरे दोस्तों, ठीक है। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 39, भरतनाट्यम की उत्पत्ति निम्न में से किस राज्य से हुई है, ठीक है। जैसे इन्होंने चार ऑप्शन यहाँ पे पूछे थे, ऑप्शन नंबर थ्री तमिलनाडु इसका करेक्ट आंसर है मेरे दोस्तों। आप देखेंगे बुक के पेज नंबर 55 पे आप देखेंगे कि हमने यहाँ पर कुछ शास्त्रीय नृत्य के बारे में बताया हुआ है। जैसे कि आप पहले क्वेश्चन का आंसर देख लीजिए, भरतनाट्यम तमिलनाडु राज्य से संबंधित है, ठीक है, वहीं से उत्पन्न हुआ है। इसके अलावा हमने कुछ और भी बताए हैं नृत्यों के बारे में, वो कहाँ किस राज्य से उत्पन्न हुए हैं हमने वही बताए हैं। जैसे कि कथक उत्तर भारत, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, ओडिसी ओडिशा, कथकली केरल, सत्रिया असम, मणिपुरी मणिपुर, छाऊ झारखंड और मोहिनी अट्टम केरल। देखा मेरे दोस्तों, मतलब ना ही सिर्फ उस क्वेश्चन के बारे में हमने एक आंसर दिया, उससे संबंधित और भी जो प्रश्न होते हैं उनके बारे में भी हमने यहाँ पर डिटेल में जानकारी दी हुई है मेरे दोस्तों। इसी तरीके से आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन।
Question number forty one, Annie Besant किसके प्रभाव में एक फेबियन समाजवादी थी? ठीक है, चार ऑप्शन यहाँ पे दिए। Option number one George Bernard Shaw, इसका करेक्ट आंसर है। आप देखेंगे बुक के पेज नंबर 40 में हमने यहाँ पे पूरा डिटेल में जानकारी यहाँ पर दी हुई है कि एनी बेसेंट ने आशी विद्रोह से परिचित होकर भारत में होम रूल आंदोलन की स्थापना की थी। अगले वर्ष आपसे पूछा सकता है कि होम जो होम रूल आंदोलन जो स्टार्ट हुआ था उसकी स्थापना किसने करी थी? एनी बेसेंट ने आयरिश विद्रोह से प्रेरित होकर भारत में होम रूल आंदोलन की स्थापना की थी। ठीक है, इसी तरीके से क्वेश्चन को घुमाकर अगले साल पूछते हैं, उसी तरीके से आप एग्जाम की तैयारी करेंगे, अपना एग्जाम में क्वेश्चन का आंसर आराम से दे पाएंगे दोस्तों। ठीक है, बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 42 पूछा गया था, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा शस्य भूमि परिस्थितिकी तंत्र से संबंधित नहीं है? यहाँ पर दो कथन यहाँ पर दिए हुए हैं। कथन नंबर वन, शस्य भूमि एक मानव निर्मित परिस्थितिकी तंत्र है। दूसरा कथन, शस्य भूमि परिस्थितिकी तंत्र में बहुत कम अनुवांशिक विविधता पाई जाती है। ठीक है, चार ऑप्शन यहाँ पे दिए थे। करेक्ट आंसर ये है कि कथन एक और दो दोनों सही है मेरे दोस्तों। ठीक है, आप देखेंगे बुक के पेज नंबर 109 में कि मानव निर्मित परिस्थितिकी तंत्र के बारे में हमने आपको बताया हुआ है, जो कि उदाहरण के तौर पे खेत और जलीय कृषि तालाब जो सौर ऊर्जा पर निर्भर परिस्थितिकी तंत्र हैं। ठीक है, ये मानव निर्मित परिस्थितिकी तंत्र के बारे में बताया गया है। और भी यहाँ पर जानकारी हमने दी हुई है, आप डिटेल में जानकारी पढ़ेंगे। अगले वर्ष क्वेश्चन फिर से घुमा कर देते हैं तो आप इसकी जानकारी का क्वेश्चन का आंसर आराम से दे पाएंगे दोस्तों। ठीक है, बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 43, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के किस समूह में उच्चतम साक्षरता दर दर्ज की गई? ठीक है, जैसे चार ऑप्शन यहाँ पर दिए हुए हैं, तो आप देखेंगे ऑप्शन नंबर थ्री केरल और लक्षद्वीप इसका करेक्ट आंसर है। आप सीधा देखेंगे और क्वेश्चन नंबर 82 पे कि सर्वाधिक साक्षरता दर वाला राज्य केरल। ठीक है मेरे बच्चों, सीधा क्वेश्चन का आंसर आपको वहां मिलेगा। ठीक है, बुक के पेज नंबर 82 में। ऐसे ही जिन भाइयों ने, जिन बहनों ने हमारे गाइड बुक से, स्टडी बुक से एग्जाम की तैयारी की थी, उनके लिए ये एग्जाम बहुत ही ईजी रहा होगा। जी बिल्कुल, बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 45 पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन दिल्ली सल्तनत का सुल्तान था जब दक्षिण भारत में बहमनी साम्राज्य की स्थापना हुई थी? ठीक है, ये चार ऑप्शन यहाँ पर दिए हुए हैं। Question answer number, answer number three Muhammad bin Tughlaq, इसका करेक्ट आंसर है। आप देखेंगे बुक के पेज नंबर 18 में जो आंसर है, हमने उसके बारे में पूरी डिटेल में जानकारी दी हुई है। मोहम्मद बिन तुगलक 1325 से तेरह सौ इक्यावन तक उन्होंने शासन किया। ठीक है, और इसमें आप देखने वाली बात यह है कि गयासुद्दीन तुगलक के पुत्र राजकुमार जोना ने 1325 में सिंहासन संभाला। ठीक है, हो सकता है अगले वर्ष क्वेश्चन को घुमाकर पूछे जाए कि उस वर्ष सिंहासन फिर किसने संभाला, तो उसकी जानकारी भी यहाँ पर हमने ऑलरेडी दी हुई है मेरे दोस्तों। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
Question नंबर 46 पूछा गया था कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि भारत का कोई भी नागरिक किसी अन्य राष्ट्र से कोई उपाधि स्वीकार नहीं करेगा। मेरे दोस्तों चार ऑप्शन दिए थे, ऑप्शन नंबर थ्री अनुच्छेद 18 टू इसका करेक्ट आंसर है। आप देखेंगे बुक के पेज नंबर 136 पे उपाधियों अनुच्छेद 18 के बारे में हमने यहाँ पर पूरी जानकारी डिटेल में दी हुई है, आंसर के बारे में यहाँ पूरी दी हुई है। आप देखेंगे कि इसमें से कुछ हमने अगले वर्ष हो सकता है कि कुछ क्वेश्चन को घुमाकर पूछा जाए और भारत द्वारा दिए गए रत्नों में से किसी रत्न का नाम पूछ लें या पूछ लें कि कितने रत्न दिए जाते हैं, तो उसके बारे में जानकारी यहाँ पर आपको पूरी मिलेगी। भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री जैसे नागरिक सम्मान, ठीक है, और वीर चक्र, परमवीर चक्र, अशोक चक्र जैसे सैन्य सम्मान प्रदान किए जाते हैं। ठीक है मेरे दोस्तों, इसी तरीके से हमने आगे बढ़ेंगे और आपको अगला क्वेश्चन दिखाएंगे। ये देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 47, ये ध्यान देने वाली बात है, ये एक मिलान का क्वेश्चन आया था वहाँ पे, चार ऑप्शन यहाँ पे दिए थे। कॉलम ए और कॉलम बी के बीच निम्नलिखित में से कौन सा सही मेल है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि कॉलम ए और कॉलम बी, ठीक है, कॉलम ए और कॉलम बी, ठीक। जैसे पॉइंट नंबर वन उत्पादक पूछ रहे हैं, उत्पादक इनमें से उत्पादक कौन होते हैं, जैसे कि इसका आंसर करेक्ट होगा ए बी, ठीक है, इसका आंसर करेक्ट होगा बी, ठीक है, उत्पादक हरे पौधे होते हैं। आप इसी का आंसर जस्ट बुक के पेज नंबर 109 में आप देखेंगे कि स्वपोषी, इसने इन्हें स्वपोषी भी कहते हैं, कि ये पारितंत्र के अन्य सभी जीवों के भोजन का उत्पादन करते हैं। ये मुख्यतः हरे पादप होते हैं और प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया द्वारा सौर ऊर्जा की उपस्थिति में अब अकार्बनिक पदार्थों का रासायनिक ऊर्जा भोजन में परिवर्तित करते हैं। जैसे हरे पौधे उत्पादक होते हैं वो बताया है। दूसरा, प्राथमिक उपभोक्ता क्या होते हैं? प्राथमिक उपभोक्ता जैसे कि खरगोश, खरगोश प्राथमिक उपभोक्ता यहाँ पे दिया हुआ है। जैसे कि हम देखेंगे शाकाहारी, शाकाहारी प्राथमिक उपभोक्ता या शाकाहारी कहा जाता है, जैसे कीट, पक्षी, कृतक, जुगालू करने वाले पशु। ऐसे ही तीसरा हम पूछेंगे द्वितीय उपभोक्ता कौन होते हैं। द्वितीय उपभोक्ता हम देखेंगे तो लोमड़ी, जैसे कि यहाँ पर दिया हुआ है मांसाहारी द्वितीय और तृतीय उपभोक्ता कहलाते हैं, ठीक है, जैसे मेंढक, कुत्ता, बिल्ली और बाघ, ठीक। इसी के अलावा चौथा अपघटक कौन होते हैं, वो बचे वो आंसर जीवाणु और कटक। इसके बारे में हम यहाँ पे आंसर मिलेगा अपघटक, जैसे कि जैसे आप देखेंगे ये प्रत्येक पोषण स्तर पर जीवों को मृत अवशेषों का भक्षण करते हैं, ठीक है, और पोषक तत्वों को पुनर्चक्रण में मदद करते हैं। उदाहरण बैक्टीरिया और कवक। सीधा क्वेश्चन का सीधा आंसर, ठीक है मेरे बच्चों। तो बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 48 जो है, निम्नलिखित में से कौन से, कौन सा पंचवर्षीय योजनाओं के लक्ष्य हैं? जैसे कि हम चेक करेंगे, ऑप्शन नंबर एक विकास, आधुनिकीकरण, क्षमता और आत्मनिर्भरता, ये करेक्ट आंसर है। आप चेक करेंगे बुक के पेज नंबर 172 में आप देखने को मिलेगा कि उस समय ये पंचवर्षीय योजनाओं के जो लक्ष्य थे उनके बारे में बताया गया है। इसमें आ, इस योजना के शरणार्थियों के पुनर्वास, तीव्र कृषि विकास पर जोर दिया ताकि कम से कम समय में खाद्य आत्मनिर्भरता प्राप्त की जा सके, ठीक है। और इसमें योजना के दौरान राष्ट्रीय आय में 18% से प्रति व्यक्ति आय में 11% की वृद्धि हुई। हो सकता है कि अगले वर्ष यही क्वेश्चन घुमा कर आए, आपसे पूछा जाए कि इस योजना के दौरान राष्ट्रीय आय में कितनी वृद्धि हुई, प्रति व्यक्ति की आय में कितनी वृद्धि हुई, तो उसका आंसर आप दे पाएंगे प्रति व्यक्ति की आय में 11% और राष्ट्रीय आय में 18%। ठीक है मेरे दोस्तों, तो देखा भाइयों बहनों, हमने एक एक करके सभी क्वेश्चंस पे नज़र डाली और उनके आंसर्स कितने मिलते जुलते हमारी स्टडी गाइड बुक से हैं। इसीलिए हम कहते हैं कि आप प्रैक्टिस कीजिए, अपने एग्जाम्स क्लियर कीजिए, क्योंकि आप जब के आप सबके एग्जाम्स क्लियर होते हैं तो हमें बहुत खुशी होती है मेरे दोस्तों। इसीलिए आप अपनी मेहनत पर कोशिश कीजिए, हम आपके लिए बुक लाने में मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। तो इसी जज्बे के साथ, इसी हौसले के साथ अपने एग्जाम्स की तैयारी कीजिए और कुछ कर दिखाइए, क्योंकि हमारी एग्जाम कार्ड की टैगलाइन है, पेपर पक्का फंसेगा तो पक्का फंसेगा मेरे दोस्तों।